अभी आगाय हूँ एक ट्रांस्फर्मर के पास अभी देखते हैं उस ट्रांस्फर्मर के सारे पार्ट के बारे में और उस पार्ट के काम के बारे में तो उससे पहले बता देता हूँ यह ट्रांस्फर्मर है थ्री फेज 1100544 वोल्ट स्टेप डाउन पावर ट्रांस्फर्मर तो चलो देख लेते हैं इस ट्रांसफर्मर के सारे पार्ट के बारे में यह जो दिख रहा है इसको कहता है में टैंक यह हो गाया में टैंक इसके अंदर रहता है वाइंडिंग और वायल तो वाइंडिंग और वायल के बारे में बात कर लेता हो थोड़ा सा तो ट्रांसफर्मर का यह जो ट्रांस्फर्मार है उससे पहले और एक बात कर लो यह ट्रांस्फर्मार 11 by 11 कभी वाइब 44 वोल्ट का है मतलब इन्पुट में 11 कभी आएगा और आउट्पुट में 44 वोल्ट आउट्पुट मिलेगा मतलब यह जो ट्रांस्फर्मार है उसका वाइंडिंग रहता है प्राइमारी साइड रहता डेल्टा एंड्स रहता है उससाइड़화를 नेकिन व्याज शर्म café वता रहता है तो नेचरली जो यूजो यूज यूज कि आजदा है वो discovering यूज यूज किया जाता है नेप्थेनिक बेस्ट टॉयल इसके आलेवा और भी कुछ यूज किया जाता है पेराफिनिक और सिलिकॉन बेस्ट और बायो बेस्ट लेकिन जो सिलिकॉन बेस्ट महेंगा होता है बायो बेस्ट अभी यूज नहीं किया जाता है ज्यादातर यूज किया जाता है ने टेनिक कि और देख लेते हैं ओ जो उपर दिख रहा है जो टैंक इसको कहता है ये कभी भी फूल भारा नहीं जाता है उसके उपर दिख रहा है एक लिजके वाईल डालने के लिए इक उपर छेधर है तो उसको आधाई भरा जाता है वो आधा भरने का रिजन एई है जब ट्रांसफर्मा चालू रहता है तो वाइंडिंग बहुत गरम होता है और गरम होने की वज़े से वाइल फ्यालने लगता है एक्सपांड होता है अब कंजर्वेटर टैंक को फूल भर दिया जाएगा तो वो चांसिस रहता है लेकिन आधा जब भरा जाएगा तो उएल एक्सपांड हो के चंजर्वेटर टैंक का ओभा जग हो भर लेगा लेकिन जब भी धीरे धीरे वाइंडिंण ठंडा घंडा हो हम और व्रिफार के अंदर रहता है सिलिका जेल व्रिफार क्यों यूज किया जाता है इसलिए क्योंक्षी तो चाहिए तो बाहर निकलेगा लेकिन जब ठंडा हो जाएगा तो धीरे धीरे उसका इक्सपेंटेशन खतम होने लगेगा और में ट्रैंक में आने लगेगा तब बाहर से यह इंटेक होगा तो बाहर से इयह इंटेक होते के time एयार के साथ में बहुत सरा moisture रहता है और बहुत कुछ रहता है तो mainly moisture को absorb करने के लिए नमी को absorb करने के लिए यह breather को use किया जाता है और यह ब्रितार के अंदर जो silica gel है, अभी तो यह blue color में है मतलब यह सही है जब इस सिलिका जेल ऐसे मतलब पिंक कलर का हो जाएगा तब मानलो ओस सिलिका जेल खराब हो जुका है उसका लाइफ खतम हो जुका है तो उसको चेंज करना होता है तो यह जो दिख रहा है यह हो गया कुलिंग ट्यूब या रेडियेटर जब ओयल गरम हो जाएगा इमेनली काम करता है ओयल को ठंडा करना ओयल कुलिंग प्रोभाइट करता है ओयल कुलिंग करने के लिए मेनली उसकिया जाता है रेडियेटर या कुलिंग ट्यूब जब मानलो ओयल गरम हो गया तो कोई भी लिक्वीड का एक फर्मूला रहता है जो गरम है वो उपर के तरफ रहेगा जो ठंडा हो नीचे के तरफ रहेगा तो मानलो गरम हो गया तो उपर के तरफ से नीचे के तरफ धिरे-धिरे आता रहेगा जितना ठंडा होगा नीचे के त इसके बाद देखो यह होगा या तुम्हारा जोपं लोग सेंपल लेते हैं यह होगा है सेंपल Wolverine जब लेते हैं लोग वाईल का ब्रेखडाउण कीटमे आप देच्ट मेंदगोंद्स करें है तब इसी वाल के मदद से हम लोग वाइल निकाल लेते हैं और उसी का टेस्ट करते हैं यह हो गाया ट्रांसफर्मर का नेम प्लेट ट्रांसफर्मर का नेम प्लेट यह भी बहुत बड़ी एक टॉपिक है इसके बारे में बाद में वीडियो बनाऊंगा एक और यह हो गाया ट्रांसफर्मर को चेंज करके हम लोग एक फिक्स ले सकते हैं लेकिन जब भी ट्रांसफर्मर को चेंज किया जाता है तुरांत उसी टाइम पहले ट्रांसफर्मर को आफ किया जाता है उसके बाद ही टैप चेंजर को घुमाया जाता है वोल्टेज को स्टेबल करने के लिए यह दिख रहा है एक्स्प्लोशन वाल इसका में काम में यह है मानलो जब वायल एक्सपंड हु गया कंजरवेटर टैंक भी भर गया फिर भी जादा एक्सपांड हो गया जादा गैसिस बन गया तो जादा गैसिस वाल है मनलोग कोई खराबी आ गया तो एक्स्प्लोशन वाल का जो यह अगले वाला हिस्सा दिख रहा है यह आपर यह बना होता है एक नरम धातु से जो ट्रांसफर्मार की जो बॉड़ी है जो में टैंक है उससे बहुत नरम धातु से बना होता है तो पहले ओ फट जाता है जैसे आपके सबीका घर में प्रेशार गुकर होगा है प्रेशार गुकर का तो में एक सिटी जो सिटी देते है मेन एक का सिपटी वाल रहता है जब रहता है उसके नीचे और भी सेफ रहता है और जो cooking करता है उसी time वो भी save रहता है तो यह हो गया safety के लिए full safety के लिए explosion valve और bushing तो में दिखा नहीं पाया हो इस transformer के और भी बहुत सरा part है transformer का तो bushing तो में दिखा नहीं पाया हो और देखो यह ground किया गया है transformer को transformer को क्यों ground किया जाता है इसके बारे में भी एक वीडियो लेके आउंगा बाकी transformer के बारे में कोई भी सावाल तुमारे मन में रहेगा कोई भी सावाल करना है तो comment box में कर सकते हो मैं उसका answer देने की कोशिश करूँ